आज आप सभी लोग के लिए बेसन से बनने वाली बर्फ़ी की ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही कम सामान में और बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। ये घर के रखे चार सामानों से हम इस बर्फ़ी को बना के तैयार कर सकते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए ना हम किसी मिल्क पाउडर और ना ही खोया का यूज़ करेंगे, फिर ये मिठाई बहुत ही बेहतरीन बन के तैयार होगी। इस मिठाई को बिगिनर्स भी बना सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं अमृता, आप सभी लोगों का Ghar ka Zaika में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी। बेसन की बर्फी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कप बारीक बेसन लिया है, जिसे हम अच्छे से छान लेंगे। बेसन को अच्छे से छान छान लेने से हमें भुनने में आसानी होगी। यहाँ पे मैंने बेसन को अच्छे से छान लिया है। चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। एक नॉन स्टिक कढ़ाई लिया है, जिसमें मैंने एक चौथाई कप घी डाल दिया है। इस मिठाई को बनाने के लिए अब सारी चीज़ अगर नाप के लेंगे तो आपकी मिठाई एक बार में परफेक्ट बन के तैयार होगी, चाहे आप बिगिनर ही क्यों ना हो। यहाँ पे मैंने गैस के फ्लेम को ऑन कर दिया है और मैंने इसे स्लो फ्लेम पे रखा है। जब घी अच्छे से मेल्ट हो जाए और थोड़ा गर्म हो जाए तो इसमें छना हुआ बेसन हम डाल देंगे। ये ध्यान रखें कि जब बेसन डालें तो घी ज़्यादा गर्म ना रहे। जब बेसन घी में अच्छे से कोट हो जाए तो इसमें हम एक चौथाई कप सूजी डाल देंगे। सूजी डालने से इस मिठाई में बहुत ही बढ़िया क्रंच आएगा। सूजी डालने के बाद इसे पाँच से सात मिनट तक स्लो फ्लेम पे इसे अच्छे से हम भून लेंगे। छः से सात मिनट भुनने के बाद आप देख सकते हैं कि अब बेसन का कलर अब चेंज होने लगा है। इसे थोड़ी देर के लिए और हम भून लेंगे। थोड़ी देर के बाद देखें कि बेसन अच्छे से भून चुका है, थोड़ा हल्का सा गीला होने लगा है, यानी कि बेसन हमारा अच्छे से भून चुका है और इसका अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। बेसन को अच्छे से भूनने के बाद इसमें एक चौथाई कप चीनी चीनी का पाउडर डाल देंगे। अगर आपके पास शुगर पाउडर नहीं है तो चीनी को ग्राइंडिंग जार में डाल के इसे पीस लें। और बेसन और चीनी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी डालने के बाद मैंने इसे तीन से चार मिनट के लिए और अच्छे से भून लिया था ताकि चीनी का जो कच्चापन है वो निकल जाए। अब इसमें अच्छा सा फ्लेवर के लिए मैंने एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल दिया है। अगर आपको इलायची पाउडर नहीं अच्छा लगता है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इलायची पाउडर डालने के बाद एक मिनट के लिए और अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब बेसन अच्छे से भून चुका है, अब इसका डो बन रहा है तो इस इस स्टेज पे हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। यदि इस मिठाई को बनाते हुए बस ये ध्यान रखना है कि आपको गैस के फ्लेम को ज़्यादा हाई नहीं रखना है, स्लो पे इसे बनाना है तो ये मिठाई बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी। यहाँ पर मैंने इस मिठाई को सेट करने के लिए केक टिन लिया, जिसको मैंने अच्छे से घी से ग्रीस कर दिया है। अब इस केक टिन में मिठाई का मिक्सचर को डाल देंगे। और इस मिठाई के मिक्सचर को स्पैचुला की सहायता से अच्छे से एकसार कर लेंगे। अभी तो मिठाई का मिक्सचर आपको बहुत ही गीला लगेगा, लेकिन जब ये अच्छे से सेट हो जाएगा तो ये हार्ड हो जाएगा। इस यहाँ पे मैंने काजू पिस्ता बादाम को बारीक काट लिया और मिठाई वाले मिक्सचर के ऊपर डाल देंगे। और इसे स्पैचुला की सहायता से हल्का हल्का दबा दें ताकि ये मिक्सचर में अच्छे से चिपक जाए। आप चाहें तो इसे दो घंटे के लिए बाहर भी छोड़ सकते हैं। अगर आपको जल्दीबाजी है तो आधे घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख दें, ये जल्दी से सेट हो जाए। मैंने इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। आप देख सकते हैं कि अच्छे से सेट हो गया है। अब इसे आप मनचाहे शेप में काट सकते हैं। यहाँ पे मैं इसे बर्फ़ी का शेप दे रही हूँ। चलिए एक पीस निकाल के देख लेते हैं कि हमारी मिठाई कैसे बन के तैयार हुई। अब देखने से ही पता चल रहा हो कि मिठाई कितनी लाजवाब बन के तैयार हुई है। इस मिठाई में जो हमने सूजी डाली, इसमें बहुत ही बढ़िया क्रंच लेके आया है और इसकी वजह से मिठाई बहुत ही बेहतरीन लग रही है खाने। इस मिठाई को एक तोड़ के देख लेते हैं। तोड़ने से ही पता चल रहा होगा कि मिठाई कितनी मुलायम बन के तैयार हुई है। सूजी डालने से मिठाई बहुत ही दानेदार बनके तैयार हुई है। आपने देखा ना इस मिठाई को बनाना कितना आसान और कितनी कम सामान में और कितनी जल्दी बन के तैयार हो गया है। अगर इस मिठाई को आप घर पे बनाएँगे तो मार्केट से बेसन की बर्फी लाना भूल जाएँगे। पर राखी का त्यौहार आने वाला तो इस मिठाई को पहले ही बना के आप रख सकते हैं। इस मिठाई को पंद्रह से बीस दिन तक ईजिली स्टोर कर सकते हैं। अगर आज का वीडियो आपको थोड़ा सा भी यूजफुल लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल Ghar ka Zaika को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।